So what is guys welcome back to the channel. So guys आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। क्यों होने वाली है? क्योंकि आज की वीडियो पे हम बात करने वाले हैं क्या यहाँ पर आपका 2022 जो होने वाला है वो आपका PMPL आपका Hardcore mode पे होगा। जैसे कि आप सभी को पता है कल एक यहाँ पर जो रूमर्स आपकी जो सबसे पहले अगर बात करूंगा जो रूमर्स और जो अपडेट जहाँ पर दी थी वो आपकी PMPL dot Updste ने दी थी, जहाँ पर उन्होंने बताया था जो हमारा Next PMPL होगा जो कि सीजन 4 होने वाला है वो आपका हो सकता है Hardcore mode पे, जहाँ पे आपका aim assist off रहेगा, फुटप्रिंट नहीं दिखेंगे आपको, आपके गन फायर की साइन नहीं दिखेगी। ये सारी चीजें कल की वीडियो पे मैं कवर कर चुका हूं। लेकिन आज अगर बात करें, यहाँ पे बात करने वाले हैं, उन्होंने एक और चीज वहां पे मेंशन करी थी कि 2022 आपका होने वाला है FPP mode पे और Hardcore mode भी हो सकता है। तो गाइज यहाँ पर काफी लोगों के डाउट्स थे, वो चीजें यहाँ पर क्लियर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो उसी चीजों पे आज की वीडियो पे हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर एक चीज यहाँ पर मैं क्लियर आउट कर देता हूँ, ये जो वीडियो दो पार्ट में होने वाली है, आज इसका फर्स्ट पार्ट अभी आप देख रहे हैं, सेकंड पार्ट इसका शाम को आने वाला है। तो फर्स्ट पार्ट में बात करेंगे ग्लोबली टीम के लिए कि जो ग्लोबली टीम्स होने वाली है लाइक साउथ एशिया रीजन की टीम्स है जो Global version पे खेलती है, उनके लिए हम सारी चीजें क्लियर करेंगे। लेकिन एज वेल एज हम यहाँ पे इंडिया रीजन के लिए भी चीजें क्लियर करेंगे, तो आप भी यहाँ पर वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और सेकंड में हम बात करने वाले हैं कि इंडिया रीजन के लिए क्या क्या चीजें अलग रहने वाली है। तो गाइज वीडियो को करते हैं शुरू। तो सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं कि गाइज यहाँ पर टीपीपी और FPP mode में ना फर्क क्या है, क्योंकि काफी लोगों को ना यही नहीं पता होगा। तो गाइज ये आपके सामने जो भी स्क्रीन आ रही है ये आपका टीपीपी मोड है, जहां पे आप देख सकते हैं जब आपका पर्सन खड़ा है pubg mobile पे या आपका कैरेक्टर खड़ा है तो आप आसपास के सामने पूरा टीपीपी एंगल देख सकते हो कि आपके आसपास क्या चल रहा है। लेकिन अब बात करें यह FPP mode है आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे जो सिर्फ आपकी दो आंखें देख रही है वही चीजें आप देख सकते हो। तो यहां पर देख लेना कितना ज्यादा यहां पर डिसएडवांटेज हो जाता है FPP mode में। और FPP mode में एक चीज बता देता हूं एक और कि आप यहां पर कैंपिंग बिल्कुल नहीं कर सकते हो और यहां पर खेलना बहुत ज्यादा टफ होता है। एग्जांपल देके बताता हूं, टीपीपी मोड पे देखो अगर आप घास के अंदर लेटे हुए तो आपको एंगल मिल रहा है चारों तरफ का, आप देख सकते हो। लेकिन अगर आप FPP mode में अगर आप अभी देखेंगे तो कुछ एंगल नहीं मिल रहा है, कुछ नहीं पता है। तो गाइज यही सारी चीजें रहती है जो आपको यहां पर समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, टीपीपी और FPP mode में होता क्या क्या सिनारियो है। अब यहां पर बात कर लेते हैं गाइज Global version की। अगर यहां पे 2022 में अगर आ जाता है साउथ एशिया रीजन में भी आपका FPP mode, तो किस तरीके से टीम्स खेलेगी। तो प्राइम एग्जांपल आपके स्क्रीन के सामने आ रहा है गाइज, ये मैंने आपको गेम फॉर पीस का FPP mode दिखाया है टूर्नामेंट का, तो यहां से आपको स्क्रीन में सारी डिटेल समझ आ जाएगी। आप यहां पर कंपेयर कर सकते हो गाइज, ये FPP mode है पूरा, जहां पे टीम्स आपस में यहां पर बैटल कर रही है। तो गाइज यहां पे आप देख सकते हो सिर्फ जो आपके आंखों के सामने दिख रहा है वही आपको दिखने वाला है। प्लस यहां पर Hardcore mode भी होता है, तो यहाँ पे सारी चीजें यहाँ पे डिफरेंट हो जाती है, सिनारियो डिफरेंट जाता है। अगर आप फोर वी फोर की फाइट भी ले रहे हो, आपके पास कोई यहाँ पे टीपीपी एंगल नहीं है, बस आपके स्क्रीन के सामने जो दिख रहा है वही चीजें आपको दिखने वाली है। और काफी ज्यादा लोग एक्साइटेड FPP के लिए इसीलिए है क्योंकि आप सभी को पता है FPP mode में खेलने का एक्सपीरियंस ही अलग है। गेम फॉर पीस आप सभी को पता होगा, पीएल के सीजन चले हुए हैं हमारे, तो वहां पे अलग ही एक्सपीरियंस रहता है FPP mode का। यहाँ पे आप कैंपिंग नहीं कर सकते। अगर बात करें यहाँ पे प्योरली स्किल्स आपकी निकल कर आती है। अगर आप फाइट भी ले रहे हो, गन फाइट, प्योरली आपकी स्किन यहाँ पे आपको दिखने वाली है। सो गाइज यहाँ पर एक और एडिशनल चीज आपको बताना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जैसा कि बोला जा रहा है कि आपके 2022 का जो PMPL होगा फुल्ली FPP mode तो होगा, प्लस फुल्ली Hardcore mode रहने वाला है। प्लस अगर बात करें यहाँ पे न्यू पॉइंट सिस्टम आने वाला है, लाइक आपका game for peace, Chinese meta, धीरे धीरे चाइनीज मेटा आ रहा है ग्लोबली वर्जन में। तो गाइज ये चीज आप यहाँ पे बहुत ज्यादा ध्यान रखना। यहाँ पर गाइज एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, अगर यहाँ पे टीपीपी से टीम्स यहाँ पर शिफ्ट होती है FPP के लिए, अगर 2022 में हो रहा है तो यहाँ पे टीम्स को काफी ज्यादा यहाँ पे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। क्यों? अब मैं एग्जांपल दे रहा हूं, आप भी कर सकते हो ये चीजें। अगर आप टीपीपी खेलते हो, आप एक बार जाके अपने pubg में जाके FPP mode पे खेलना, आपको डिफरेंस समझ आ जाएगा। अगर बात करें यहाँ पे चाइनीज मेटा धीरे धीरे आ रहा है ग्लोबल पे, अगर इस बार Hardcore हो जाता है तो यहाँ पे चाइनीज मेटा धीरे धीरे ग्लोबली आ रहा है और FPP mode आ जाता है, तो हम बोल सकते हैं कि कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर चाइनीज टीम्स ग्लोबल के साथ FPP mode पे आ जाएगी तो चाइनीज टीम तो फाड़ने वाली है, क्योंकि आपको पता है बहुत सालों से खेल रही है चाइनीज टीम और ग्लोबली भी अभी अडॉप्ट हो रहा है। लेकिन अच्छी बात है कि अडॉप्ट हो रहा है। अगर ग्लोबल टीम्स यहाँ पे FPP mode खेलेगी तो बहुत ज्यादा यहाँ पर मजा आने वाला है। लेकिन टीम्स को यहाँ पर NEXT LEVEL प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ग्राइंड करना पड़ेगा, क्योंकि FPP mode is little different अगर आप टीपीपी के साथ इसको कंपेयर करोगे। तो गाइज आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हो FPP mode को लेके? तो यहाँ पर आपके टूर्नामेंट भी होंगे अगर आपके हो सकते हैं। र्यूमर से अभी कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है, ये चीज मैं यहाँ पर पहले ही आपको क्लियर कर देता हूँ। अगर ये चीजें होती तो आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हो FPP mode को लेके, क्योंकि काफी लोगों के अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट आपके इसमें व्यूज हो सकते हैं। किसी को टीपीपी मोड अच्छा लगता है, किसी को FPP mode अच्छा लगता है। तो आपका क्या इसमें व्यूज है इस कमेंट करके जरूर बताना। तो गाइस अभी की वीडियो के इतना ही, होप करता हूँ आपको सारी चीजें समझ आएगी। फिर भी आपके कुछ डाउट आप कमेंट करके पूछ सकते हो। Till then stay safe.